यूपी में आगामी चुनाव को देखते हुए Samajwadi Party लगातार विभिन्न यात्राओं और सम्मेलनों के जरिए जनता से जुड़ने की पूरी कोशिश कर रही है, जिसे लेकर हमारे संवाददाता ओम पाण्डेय ने Samajwadi Party के राष्ट्रीय सचिव Abhishek Mishra से खास बातचीत की है। सुनवाते हैं आपको।
उत्तर प्रदेश में हिंदुत्व को लेकर एक बार फिर सियासत तेज हो गई है, जहां बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती ने प्रबुद्धजन सम्मेलन में तमाम ऐसी बातें कही, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी भी हिंदुत्व का कार्ड खेलती हुई नजर आ रही है। इन तमाम विषयों पर उत्तर प्रदेश में जहां सियासत गर्म है, तो वहीं Samajwadi Party के पूर्व कैबिनेट मंत्री Abhishek Mishra हमारे साथ बात करने के लिए हैं। सर, उत्तर प्रदेश में हिंदुत्व की बात कही जा रही है और हिंदुत्व को लेकर के भारतीय जनता पार्टी जहां आगे थी, बहुजन समाज पार्टी भी वहीं पर है, आप क्या कहेंगे?
Samajwadi Party हमेशा सबको साथ लेकर के चलने की बात करती है। समाजवाद की जो मूल मंत्र है, जो मूल विचारधारा है, वो समानता का है, इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी और इक्वालिटी ऑफ एक्सेस का है। सबको एक नजर से देखना, चाहे हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, चाहे पारसी हो, चाहे जैन हो, चाहे कोई भी दूसरा हो, कोई एग्नोस्टिक हो तो भी ठीक है। हम लोग इंसान को इंसान की बात करना चाहते हैं और हम ये चाहते हैं कि मुद्दों में हिंदू और मुसलमान की लड़ाई ना बचे। जिस तरह भारतीय जनता पार्टी हिंदू और मुसलमान में देश को, प्रदेश को लड़ा करके जीतना चाहती है, अब वो बात खत्म हो। बेरोजगारी जो बढ़ गई है, आज लाखों करोड़ों नौजवान हमारे बेरोजगार हैं, बच्चे बच्चियां नौकरी नहीं पा रहे हैं, जो लोगों के पास नौकरी है उनकी तनख्वाहें नहीं मिल रही हैं। मा-, माननीय मुख्यमंत्री जी के पास विभाग है जिनमें दो दो चार चार सालों से तनख्वाहें नहीं मिली हुई हैं। आपने देखा किस तरीके से हमारे शिक्षक सड़क पे धरना दे रहे हैं, उनको तनख्वाह नहीं मिल रही, मानदेय नहीं मिल रहा। किस तरीके से महंगाई चरम सीमा पे पहुंच गई है। 80 रुपए का तेल आज 200 रुपए का हो गया, पेट्रोल 40 रुपए का, 60 रुपए का पेट्रोल आज 100 रुपए पार कर गया। जिस, जो सिलेंडर 416 रुपए का था वो आज 922 रुपए का सिलेंडर हो गया। तो इन चीजों को मुद्दा बनाया जाए। Samajwadi Party मुद्दों की राजनीति कर रही है और सबको साथ लेके चलेगी, सबको इज्जत मिलेगी, सबको सम्मान मिलेगा, सबको सरकार में भागीदारी मिलेगी और हिस्सेदारी मिलेगी।
नहीं, तो ये थे हमारे साथ, अ, Samajwadi Party के पूर्व कैबिनेट मंत्री Abhishek Mishra, जो साफ तौर से एक बार फिर उन्होंने कहा कि 2022 में काम बोलता है और आगे भी काम बोलता ही रहेगा। कैमरा पर्सन मिथिलेश गुप्ता के साथ मैं ओम पाण्डेय, Jantantra tv, लखनऊ।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download the Jantantra TV app, available on Google Play and App Store. Download it now.